जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Nifty and bank Nifty में हमारा आ, क्या व्यू हो सकता है कल के लिए, ग्लोबल मार्केट्स में जो खबरें चल रही हैं उसका किस तरीके से इम्पैक्ट जो है हमारे बाज़ार के ऊपर पड़ सकता है इलेक्शन से पहले, क्योंकि अब केवल दो हफ्ते रह गए हैं, दो एक्सपायरीज रह गई हैं इलेक्शन से पहले और आ, बहुत ज़्यादा करीब अब फाइनली हमारे सामने जो मार्केट के सामने इलेक्शन और उसका इम्पैक्ट जो है वो आने वाला है। पिछले कुछ हफ्तों में, पिछले कुछ दिनों में स्पेशली हमने इलेक्शन की बहुत ज़्यादा बातें करी हैं कि क्या उसका इम्पैक्ट हो सकता है, क्या स्ट्रैटेजी हम लोग बना सकते हैं, क्या पूरा जो है व्यू रह सकता है इलेक्शन को लेकर। बट पिछले दो दिनों में अगर किस खबर ने डोमिनेट किया है पूरे ग्लोबल मीडिया को, तो वो एक खबर है, वो है ईरान के जो प्रेसिडेंट है उनके हेलीकॉप्टर crash की खबर। क्या इसके रेपरकशंस हो सकते हैं आगे चलते हुए, अभी तक क्या अपडेट आया है और किस तरीके से ग्लोबल मार्केट्स को इम्पैक्ट कर सकता है, सारी चीज़ इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग वन थाउजेंड लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़, हम लोग अगर इस वक्त आज के दिन का हमारे मार्केट का पूरा लेखा जोखा हमारे सामने रखें तो फर्स्ट हाफ में एक गैप डाउन जो कि बहुत अनएक्सपेक्टेड था, क्योंकि गिफ्ट Nifty जो है आपको पचास साठ पॉइंट ऊपर दिखा रहा था। Then सौ पॉइंट का आपको गैप डाउन होता है, सेम कैंडल आपका जो है वो गैप भरती है, उसके बाद आपको टाइम मिलता है, यहाँ पे एक बेस बनाता है बाजार और उसके बाद ऊपर की साइड का एक अराउंड हंड्रेड पॉइंट्स का एक अप मूव देता है। टेलीग्राम पे जब I think top के आसपास ही था बाजार, एक बजे के आसपास मैंने आप लोगों को अपडेट दिया था, एक बजे के आसपास एग्जैक्टली कि बाईस पाँच सौ अस्सी और छः सौ बीस रेजिस्टेंस जोन है, इस जोन के आसपास ना खरीदे, इसके ऊपर अगर निकलता है तो हम लोग एक फ्रेश अप मूव जो है वो दोबारा से पैन आउट होता हुआ देख सकते हैं। एग्जैक्टली अगर आप देखो आज का हाई लगा है आपका तो वो 588 का लगा है, तो 580 से 620 की जो रेंज थी, प्रीवियस काफ़ी सारे स्विंग्स यहाँ पे आए हुए थे, ऑप्शन डेटा का रेजिस्टेंस था, तो इस वजह से मैंने यहाँ पे आपको अपडेट कर दिया था। एंड then यहाँ से एक प्रॉफिट बुकिंग हम लोग को काइंड ऑफ देखने को मिली, जहाँ पे 70 पॉइंट के आसपास जो है वो गिरा Nifty. एंड में थोड़ा ऊपर बंद हुआ है, एवरेज क्लोजिंग थोड़ी ऊपर हुई है, बट ओवरऑल Nifty में एटलीस्ट मोमेंटम हमें ऊपर की साइड का हमें देखने को मिला। Bank Nifty on the other side was quite volatile, ठीक है, क्योंकि bank Nifty में अगर आप देखो हमने ब्रॉडर रेंज तो डिस्कस कर ली थी कि ये ब्रॉडर रेंज निकलेगी तो बड़े मूव्स आएंगे, बट अगर हम इंट्राडे रेंज की बात करें, फर्स्ट bank Nifty जो है वो 47,900 के आसपास गया, वहाँ से बाउंस लेके ये अड़तालीस दो सौ तीस, तो लगभग अराउंड टू सेवेंटी फाइव पॉइंट्स का swing up move, and then वहाँ से सारे गेन्स गिव अप करके वापस वहीं पे बंद हुआ जहाँ पे uh, जो है इसने बाउंस लिया था। अगर हम फिन Nifty की बात करें तो बिल्कुल इन्होंने आज के दिन साइडवेज रखा है, एक्सपायरी वाला दिन, ऑब्वियस सी बात है। And one more obvious thing के अगर पहली पंद्रह मिनट की कैंडल इतनी ज़्यादा बड़ी विक वाली, आप देख रहे हो ना कितना बड़ा रेंज जो है इसका, इक्कीस पाँच सौ से लेकर इक्कीस तीन सौ पचहत्तर, लगभग एक सौ पच्चीस पॉइंट की रेंज की अगर कैंडल बन जाती है, देर इज़ हाई प्रोबेबिलिटी कि पहली बात तो ये रेंज टूटेगी नहीं, पंद्रह मिनट की जो रेंज बनी है अगर टूटती भी है तो ट्रेंड मिलना बहुत रेयर होता है जब इतनी बड़ी कैंडल बनती है। तो, तो पूरा जो ये जो फेक गैप डाउन था या जो भी एक फ्री ओपनिंग थी उसने पूरा जो है वो गेम ख़राब कर दिया था इंट्राडे वालों का, ठीक है। इंडिया विक्स छः परसेंट बढ़ा है, एक्सपेक्टेड है, इलेक्शन जितने पास आते जाएंगे इंडिया विक्स बढ़ता जाएगा, ऑप्शन का प्रीमियम जो है वो डेफिनेटली बढ़ता रहेगा, दिक्कत होती रहेगी। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, ठीक है, टेलीग्राम पे लेटेस्ट हमने जो सपोर्ट लेवल डिस्कस करे थे वो बाईस चार सौ पचहत्तर चार सौ पचास थे। जिन लोगों ने भी ज्वाइन नहीं किया है डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मोर देन नाइन्टी फोर थाउजेंड से ज़्यादा मेंबर्स हमारे हैं, आप लोगों का बहुत ज़्यादा प्यार एंड सपोर्ट मिल रहा है। यहाँ पे जो है लेवल्स वगैरह डिस्कस होते हैं, न्यूज़ वगैरह अपडेट होती है, फ्री ग्रुप है, आप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो हम लोग क्या अब देखना चाहेंगे अगले एक से दो दिनों में टिल एक्सपायरी Nifty के लिए जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट बनेगा वो बनेगा around forty twenty two thousand four hundred and fifty से लेकर twenty two thousand four hundred and seventy five, ठीक है। ये एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट जो है Nifty के लिए बन के सामने निकल के आ रहा है। अगर इस सपोर्ट के नीचे Nifty जो है वो ट्रेंड करना स्टार्ट करता है, क्योंकि अगर हम देखें फ्राइडे को साढ़े दस बजे के बाद यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंसोलिडेशन हुआ, सैटरडे को फ्री जो डे था वो भी यहीं पे इसके लेवल के ऊपर हुआ। आज अगर आप देखो पंद्रह मिनट की लगभग कितनी छः से सात कैंडल ने यहाँ पे बेस बनाने की कोशिश करी, तो बाईस चार सौ पचास, बाईस चार सौ पच्चीस के नीचे अगर Nifty जो है वो सस्टेन करना स्टार्ट करता है, that would be the only sign जहाँ पे हम लोग कहेंगे कि वीकनेस जो है वो परसिस्ट कर रही है और हम लोग अब एक डाउन मूव, डाउनवर्ड ट्रेंड की तरफ जा रहे हैं। तो इस लेवल का आपको ध्यान रखना है नेक्स्ट फ्यू डेज के लिए, ठीक है। ऑन the upside में आज की जो रेंज थी, आ, आ, अगर हम बात करें बाईस छः सौ बीस और बाईस पाँच सौ अस्सी, ये रेंज बहुत इंपॉर्टेंट है एज अ रेजिस्टेंस एरिया। जब तक इस रेंज के टॉप एंड जो कि 22,625 होगा इसके ऊपर नहीं निकलता, वो एग्रेसिव शॉर्ट कवरिंग वाला मोमेंटम मूव वो थोड़ा मिसिंग रहेगा बाजार में। हो सकता है सपोर्ट से दोबारा से बाउंस हमें आता हुआ दिखाई दे, बट 22,625 जब तक क्लियर कट बाजार जो है वो नहीं निकालता है, थोड़ा ऑन द हायर साइड में एफ I S की सेलिंग का डर रहेगा। अब एफ I cell क्यों कर रहे हैं भाई? क्लियर कट है, ग्लोबल मार्केट्स में जो सबसे बड़ा डर इस वक्त बना हुआ है वो ईरान प्रेसिडेंट का जो हेलीकॉप्टर crash है उसको लेकर बना हुआ है। हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया इस चीज़ को लेकर वीकेंड वीडियो, क्योंकि हमने पहले ही बना दी थी, उसके बाद ये सारी चीज़ें सामने आई। तो थोड़ा हम इस चीज़ के ऊपर अगर रोशनी डालें तो इम्पॉर्टेंट जो रहेगा बाज़ार के लिए कि ईरान की जो जांच एजेंसीज़ हैं और स्पेशली रशिया ने अब बोल दिया है कि हम लोग ईरान का जो है वो आ, समर्थन कर रहे हैं और अपनी तरफ से कुछ हेल्प भेज रहे हैं इस आ, जो है हेलीकॉप्टर crash की जांच करने के लिए। ये किस तरीके से पैन आउट होता है, अभी तक जो क्लियर चीज़ें निकल के आ रही हैं या ईरान की तरफ से भी आ रहा है कि ये एक crash था रादर देन किसी की तरफ से किया गया अटैक था। तो जब तक ये चीज़ crash में बनी रहती है, I don't think इसका ग्लोबल मार्केट पे कुछ वास्ट बहुत बड़ा मेजर इम्पैक्ट होगा। हाँ, हो सकता है थोड़ा बहुत नीजक रिएक्शन हमें देखने को मिले, बट अगर ईरान की जो एजेंसीज हैं या फिर आ, आ, ये बोलती हैं कि ये एक अटैक था, या कोई देश सामने से निकल के आता है और वो बोलता है कि हाँ हमने जो है ये ऐसी चीज़ करी थी, तो मिडिल ईस्ट में सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकती है। तो इस चीज़ का आपको बस अभी से ये नहीं कि कई लोग क्या होता है न्यूज़ सुन के या न्यूज़ को देख के पुट बाय कर लेते हैं। मैं बस ये चीज़ इसलिए आपके माइंड में डाल रहा हूँ कि आप ओवरबोर्ड ना हो, ठीक है। ओवरनाइट पोजीशन ले जाने से पहले थोड़ा आपके बैक ऑफ द माइंड में ये चीज़ रहे कि ये एक ग्लोबल इवेंट चल रहा है, क्योंकि अगर इस ग्लोबल इवेंट में नेगेटिव पॉइंट्स पॉइंटर्स आते हैं, जांच एजेंसीज बोलती हैं कि अटैक हुआ था, देन मेजर रिपरकशंस हो सकते हैं मिडिल ईस्ट में, और क्रूड इसका जो है सबसे ज़्यादा जो है एक बाउंस आ सकता है और इन्फ्लेशन का जो पूरा इनका फिगर है ना फेड वेड का, वो दोबारा से हिल जाएगा। तो इस चीज़ के ऊपर बस थोड़ा एक प्रकाश ज़रूर रखिएगा। हम बात करते हैं bank Nifty की। देखो Bank Nifty में ब्रॉडर रेंज तो मैंने आपको बता दी थी, अड़तालीस तीन सौ के ऊपर जब तक ये नहीं निकलता है वो स्ट्रेंथ नहीं आएगी, वो पावर नहीं आएगी Bank Nifty के अंदर। बट एक चीज़ अगर आप नोटिस करो, पिछले दो से तीन दिनों से bank Nifty एक रेंज के ऊपर है, वो है 47,800। तो 47,850 एक लेवल आप नोट करके रखो। 47,850, 875 के ऊपर आ, आ, के नीचे अगर bank Nifty निकलता है, that would be the first sign of the weakness, and then हम 47,650 और 47,300 की तरफ ऑन the down side में जाते हुए दिखाई दे सकते हैं। लेवल्स के ऊपर वॉच आउट करिएगा, अगर ये लेवल्स टूटते हैं थ्रू गैप अप या गैप डाउन या फिर इंट्राडे, नए फ्रेश लेवल्स में आपको टेलीग्राम पे अपडेट करता रहता हूँ इंट्राडे, तो उसकी आप चिंता ना करें कि भाई वीडियो के बाद लेवल्स अगर चेंज हो गए तो क्या करेंगे। तो आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।